क्या आप जानते हैं, अगर आप भी इस तरीके से दाल बनाते हैं अपने घरों में तो ये बिल्कुल गलत तरीका है दाल बनाने का। फिर आप सोच रहे होंगे कि दाल कैसे बनाएं। दाल तो हम वर्षों से ऐसा ही बनाते आते हैं और ये बहुत जल्दी भी बन जाता है। लेकिन दोस्तों, जल्दबाजी के चक्कर में हम अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ तो नहीं कर सकते हैं। एल्यूमिनियम धातु बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है हमारे स्वास्थ्य के लिए। यदि लगातार हम कुकर में भोजन बनाते रहे, इसका सेवन करते रहे तो दमा, अस्थमा आदि रोगों के शिकार हो सकते हैं। आयुर्वेद के अनुसार भी भोजन बंद बर्तन में नहीं बनाना चाहिए, खुले बर्तन में ही बनाना चाहिए। तो हम कुकर में ही भोजन बनाते हैं और कुकर में भोजन हीट और प्रेशर की मदद से पकता है, जिससे उसमें उपस्थित सारे पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं। और यदि पोषक तत्व ही भोजन में नहीं रहे तो वो हमारे स्वास्थ्य के लिए कैसे लाभदायक हो सकते हैं।
आयुर्वेद के अनुसार भी चारों तरफ से बंद बर्तन में खाना नहीं बनाना चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार खाना बनाते समय भोजन में सूर्य की रोशनी और वायु का संपर्क होना चाहिए। अगर आप दाल बना रहे हैं तो दाल को थोड़ा 1 घंटा पहले भिगो दीजिए और आप मिट्टी के बर्तन को गैस पे भी आराम से बना सकते हैं। बस आपको फ्लेम लो रखना है या लो टू मीडियम रखना है। ये बनाना बहुत ही आसान है। मिट्टी के बर्तन में बनाने में आपको कैल्शियम, फास्फोरस भी मिलेगा, आयरन और मैग्नीशियम भी मिलेगा। आपको याद होगा आपकी दादी या नानी दाल जब बनाती थी तो ये सारा ऊपर उठने वाले झाग को बाहर निकाल देती थी। और हमारे शरीर में प्रतिदिन ढेर सारा ये uric acid जाता है, जो कि हमारे हड्डियों के लिए हानिकारक होता है। गठिया, जोड़ों में दर्द आदि की समस्या इसी uric acid की वजह से बन जाती है, जो कि हम खुद खाते हैं, अपने बच्चों को खिलाते हैं। तो आज से आप भी इसी तरीके के बर्तन में बनाइए। कुकर में दाल बनाने में 10 मिनट लगता है और इसमें 28 मिनट लगता है। 18 मिनट का अंतर है। तो कृपया कर अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें।